2022, एक ऐसा साल जब approximately 1,000 companies ने 1.5 lakh लोगों को job से निकाल दिया और इस layoff के अंदर हमने कई बड़ी companies के नाम भी सुने जैसे की Twitter, Amazon, Meta, etc. सबसे बड़ा जो prime reason इस layoff के पीछे करा रहा हो था higher cost of the companies जो उनकी income को squeeze करता चला जा रहा था और इस layoff scenario ने startup के orientation को ही बदल डाला हर startup जो शुरू के अंदर focus रहता था कि उसका valuation जल्दी से जल्दी 1 billion dollar का हो जाए और वो unicorn declare हो जाए, आज उन्हें अपना focus होए, वो unicorn से कौकरो startup की तरफ shift कर लिया है अब उनका जो primarily concern है, वो market के अंदर stable होना और longevity पे focus करना हो गया है और valuation secondary objective बन कर रहा गया है ऐसे में हमारे लिए ये समझना जरूरी है कि एक कौकरो startup होता क्या है और ये कैसे काम करता है और आज मैं फिन आलसे में आपको इसी के बारे में बताने वाला हूँ एक startup को कौकरो startup इसलिए कहा जाता है क्योंकि उसकी जो features होते हैं वो काफी हद तक कौकरो से मिलते हैं कौकरो का main feature क्या है कि वो बिना head के और बिना food के लंबे वक तक जिन्दा रह सकता है और उसकी जो growth होती है वो explosive होती है similarly जो कौकरो startup होता है वो भी adverse market situation के अंदर भी survive करता है और उसकी जो growth होती है वो slow होती है बट continuous होती है और बिना huge funding के भी वो लगातार धीरे-धीरे आगे बढ़ता चला जाता है कौकरो startup के अंदर 6 basic features होते हैं आई अब हम उसको समझते हैं कौकरो startup का सबसे पहला feature है वो है cost cutting ऐसी companies जो होती है fixed asset पे कम से कम खर्चा करती है rent पे space लेती है अपनी खुद की property नहीं खरीदती ऐसे employees को hire करती है जो अपने खुद के resources लेकर आ सके है for example अगर company को laptop के जरूरत है काम करने के लिए तो ऐसे employees को hire करेंगे जिनके पस खुद का laptop हो और work from home की facility भी provide करते हैं ताकि कम से कम उनकी running cost रहे कोकरो startup का जो second feature है वो है resourcefulness ऐसी companies जब potential employees को approach करती है तो अपना vision और अपना enthusiasm बेटने की कोशिश करती है higher package वो offer नहीं करते हैं सबसे बड़ा benefit इसका ये होता है कि जो money mandated लोग होते हैं वो शुरू में filtered out हो जाते हैं और सिरफ वही लोग बचते हैं जो creative होते हैं और dedicated होते हैं और वो पूरी loyalty के साथ company की objective को achieve करने के अंदर focus रहते हैं ऐसे जो startup होते हैं वो अपने product और service पे जारा focus होते हैं ऐसा नहीं होता है कि एक बार product को develop कर दिया और अगर startup track पे आ गया तो valuation के बारे में सोचना शुरू कर देते हैं बट वो continuously अपने product को और अपने service को improve करते चले जाते हैं ये जो startup है तीन जगा पे focus होता है that is profitability, profitability and profitability हमने generally देखा है जो startups होते हैं वो बहुत लंबे वक्त तक losses में रहते हैं और यही reason है जो funding agencies होती है उनको काफी जारा नुकसान भी झेलना पड़ता है और उसके पिछे का prime reason यही रहता है कि ये startup maximum market share की तरह focus होते हैं ज़्यादा लोगों तक अपने product को लेके जाते हैं शुरू में free में भी देते हैं जब लोगों को आदत बढ़ जाती है तो कुछ charge लेना शुरू कर देते हैं बड़ जो kokoro startup है इनका orientation थोड़ा different होता है ये कम लोगों तक जाते हैं अपने product को इस तरह से position करते हैं कि उसका price reasonable रहे client को ज़्यादा महंगा ना लगे और company को losses ना हो तो शुरू से ही वो profit में ही रहना पसंद करते हैं kokoro startup का तो fifth feature है वो है adaptability according to change market situation ये भी लगातार अपने आपको बदलते रहते हैं अगर market की demand उने different product लाने को कहती है तो वो नया product launch करते हैं अगर उनको ये लगता है कि हमारा target customer बदल चुका है तो वो नय customer को ढूनते हैं अगर उनको ये लगता है कि हमारा जो communication style है हमारे customer तक जाने का वो गलत है तो उसको बदलने की कोशिश करते हैं मेरा कहने का मतलब यह है कि इस dynamic word के अंदर वो static नहीं रहते continuously अपने आपको update करते रहते हैं Kokoro startup का जो last feature है वो है resilience मतलब कि कभी भी ये हम्मत नहीं आरते continuously आगे बढ़ने के बारे में सोशते रहते हैं जब-जब ये नीचे गिरते हैं फिर से खड़े होते हैं फिर से कोशिश करते हैं और अपना survival है उस पे ही focus करते हैं So that was all from my side and you know इस topic को discuss करने के बाद मुझे खुद को realized वा कि जो मेरा खुद का personal startup है फिनैलसीज ये भी actually Kokoro startup ही तो है and what about yours? मुझे comment box में जुरू लिखके बताईएगा वीडियो अच्छा लगा है तो इसको like and share कीजिएगा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो please hit the subscribe button Thank you so much for watching this video Take care